हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कंपनी के बारे में आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं, जहां पर आप लोगों को एक के बदले दो शेयर मिलने वाला है और ये split के रूप में या सब डिवीजन के रूप में देखने को मिलने वाला है। तो ये वीडियो अंत देखते रहना, आप लोगों को हंड्रेड एंड टेन परसेंट वीडियो अच्छा लगेगा। आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बहुत सारी बात करने वाला है, जैसे कि ये आप लोगों को कौन सी कंपनी है जहाँ पर आप लोगों को ये split देखने को मिलने वाला है, कौन सी तारीख पर ये split देखने को मिलने वाला है, क्या आप लोग इस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं split या BONUS के लिए, और उसके साथ साथ हम बात करने वाले हैं क्या इस कंपनी में आप लोगों को यहाँ पर से पोजिशनल या स्विंग ट्रेडिंग करनी चाहिए, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। कंपनी के थोड़े बहुत फंडामेंटल्स हम देखने वाले हैं कि कंपनी कैसा परफॉर्मेंस करती है। सबसे पहले कंपनी का जो ये डेट है कौन सा रहने वाला है, ये split या आप लोग बोल सकते हो कि एक वन जेम टू का जो split है वो कौन सी डेट पर देखने को मिलने वाला है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर से इसके सबसे पहले इसकी फ़ाइल के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को देख सकते हो ये जो split का जो डेट है वो यहाँ पर से अभी मैं बताता हूँ। उससे पहले ये आ, कौन कौन सी चीज़ें एक साथ लाने वाला था। सबसे पहले तो यहाँ पर से इसका जो फाइनेंशियल ईयर रिजल्ट था वो ये लाने वाला था मार्च क्वार्टर का। उसके साथ साथ यहाँ पर से ये एक तो सब डिवीज़न भी लाने वाला था इस मतलब किसका कैसा आ, दो फेस फेस वैल्यू को अभी एक फेस फेस वैल्यू को कन्वर्ट करेगा, मतलब एक के बदले दो शेयर आप लोगों को मिलेंगे, दो को एक में कन्वर्ट करता है तो आप लोगों को एक के बदले दो शेयर मिलेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है। अभी हम बात कर लेते हैं आधी फेस वैल्यू होती है तो शेयर भी आप लोगों के डबल हो जाता है। तो अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी और भी एक दो चीज़ लाने वाली थी, जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कंसिडर एक एक चीज़ फाइनल डिविडेंड की भी यहाँ पर बात चल रही थी कि फाइनल डिविडेंड भी आ सकता है इस कंपनी के ओर से, तो इसके ऊपर भी आप लोगों की नज़र रहनी चाहिए। तो ये तीन तीन चीज़ें यहाँ पर से आप लोगों को देखने को मिलने वाली थी इस कंपनी के ओर से। तो ये कंपनी कौन सी है उस ये बताने से पहले यहाँ पर आप लोगों को मैं डेट दिखा देता हूँ। तो डेट देखने के बाद आप लोगों को लगेगा कि यार ये तो आज के दिन चला गया, अभी हमारे हाथ में कुछ नहीं आएगा, रिकॉर्ड डेट तो चला गया। तो यहाँ पर सब लोग देख सकते हैं चौबीस मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन का इसका जो रिकॉर्ड डेट है वो आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर से मंडे के दिन 24 तारीख 2021 का यहाँ पर बात चल रही है। तो यहाँ पर इस डेट को रीशेड्यूल कर दिया गया है और आप लोगों को ऐसा नहीं है कि रिकॉर्ड डेट निकल गई है या एक्स डेट निकल गई है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर से इस डेट को रीशेड्यूल कर दिया है और ये जो शेयर है उसके बारे में मैं आज के दिन मैं पहली बार बता रहा हूँ। ये जो पहला शेयर है जहाँ पर आप लोगों को ये split देखने को मिलने वाला है, तो यहाँ पर से हमारी चैनल के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर से कंपनी का नाम आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ अभी। तो कंपनी का नाम आप लोग देखोगे तो Karda Construction Ltd करके ये कंपनी है और यहाँ पर आप लोगों को ये बिल्डिंग एंड डेवलपमेंट डेवलपर है, ये कंपनी बिल्डर एंड डेवलपर है। और ये कंपनी की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को देखो यहाँ पर क्या बताया गया है, एक और एक फाइल इन्होंने पोस्ट की है बीएसई की वेबसाइट के ऊपर। तो यहाँ पर से ये क्या बताया गया है, reschedule of board meeting, board meeting अभी रीशेड्यूल कर दी गई है।
उसकी कोई भी प्रकार की वजह नहीं बताई है, पर इन्होंने एक सिंपल सी चीज़ की है। देखो यहाँ पर से जो मंडे चौबीस मई को चौबीस मई 2021 का इसका जो बोर्ड मीटिंग रहने वाला था, जिसमें ये फाइनल्स या रिज़ल्ट और वो सारी चीज़ें होने वाली थी, उसको ये सारी की सारी चीज़ों को यहाँ पर से इकतीस मई को यहाँ पर से कन्वर्ट इकतीस मई को मंडे के दिन इकतीस मई को यहाँ पर कन्वर्ट कर दिया है, मतलब इसको आगे बढ़ा दिया है। और इसका यहाँ पर से रीज़न क्या बताया जा रहा है, तो यहाँ पर से रीज़न ऐसा बताया गया है कि अनअवॉइडेबल अनअवॉइडेबल का सरकमस्टेंस करके ये जो चीज़ है वो बताई गई है। मतलब ये जो मीटिंग है इसको यार आ, आ, थोड़ा डिले कर दी गया है, सात आठ दिन डिले कर दिया गया है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। और ये जो आ, मीटिंग है वो आप लोगों को मैंने बता दिया, अभी डेट और वो सारी चीज़ें बता दी। अभी आप लोगों को क्या इस कंपनी के अंदर बोनस के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पर से नॉर्मली ये देखो ये जो डेट आप लोग देखोगे ये फाइल भी अभी 22 तारीख को ही आई है, ऐसा नहीं है कि पुरानी फाइल मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। अभी हम बात कर लेते हैं क्या इस कंपनी के अंदर आप लोगों को इन्वेस्ट करना चाहिए। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं इन्वेस्ट करना चाहिए। यहाँ पर से इसके फंडामेंटल्स आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, उसके बाद बात करेंगे। और कोई भी शेयर को बोनस split या यहाँ पर से डिविडेंड के लिए बाय मत करो, क्योंकि यहाँ पर से एटलीस्ट आप लोग ट्रेडिंग वेडिंग करना चाहते हो, पोजिशनल ट्रेडिंग और वो सारी चीज़ें करना चाहते हो तो ठीक है, पर यहाँ पर आप लोग बाय करके रखना चाहते हो तो ये बिल्कुल भी नत मत करना, क्योंकि यार फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी के ऊपर आप लोगों की मतलब आप लोगों के पोर्टफोलियो में फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी ही होनी चाहिए, जिससे क्या होगा यहाँ पर जो आप लोग टाइम दोगे अपना जो शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो को जितना टाइम दोगे इतना धीमे धीमे करके वो ऊपर रिटर्न देता जाएगा। ऐसा नहीं कि अचानक से नीचे गिर गया, अचानक से ऊपर ही चला गया, ऊपर नीचे ऐसा हो, ठीक है। तो आप लोगों के पोर्टफोलियो को बेहतरीन से बेहतरीन और लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न देने का ऐसा बनाना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। इसी की वजह से मैं इस कंपनी को अवॉइड करूंगा और इस कंपनी के अभी थोड़े बहुत फंडामेंटल्स की बात कर लेते हैं और उसके बाद चार्ट पैटर्न की बात कर लेते हैं। तो Karda Constructions के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पर हम नीचे की तरफ चलते हैं तो आप लोगों को इसका जो मेन इसका काम है वो आप लोगों को देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर सॉरी, तो मेन इसका जो बिज़नेस है वो यहाँ पर रियल एस्टेट से जुड़ा हुआ है, कंस्ट्रक्शन, डेवलपमेंट, सिविल जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो ये कंपनी लेती है और अदर एक्टिविटीज़ ये करती है। कंपनी की बात करें तो one thousand eight eighty six crore rupees का इस कंपनी का अभी मार्केट कैप है और अभी इसकी प्राइस वो चल रही है वन सेवेंटी सेवन के रुपीज़ पर चल रही है और यहाँ पर इसकी बुक वैल्यू से ऑलमोस्ट टेन गुना ये ज़्यादा चल रही है। और यहाँ पर बात कर लेते हैं, ये यहाँ पर आप लोगों को डिविडेंड भी डिविडेंड भी पे आउट करती है, इतना ज़्यादा डिविडेंड है नहीं, निगलेक्ट कर सकती हो। R O R O C ठीक ठाक देखने को मिल जाता है, फेस वैल्यू भी दो देखने को मिल जाती है।
और यहाँ पर ये अपनी 50 डी एम और 200 डी एम से बहुत ज़्यादा ऊपर है। मतलब आप लोगों को इस लेवल पर एंटर ही नहीं करनी चाहिए मेरे ख्याल से, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को इस ये कंपनी का चार्ट पैटर्न देखोगे तो हमेशा ये fifty D M R two hundred D M के नज़दीक ही होता था। और अभी ये इस कंपनी ने क्या किया है, यहाँ पर आज के दिन बोनस की वजह से यहाँ पर ये ऊपर गई, इतना ज़्यादा ऊपर गई। उसके बाद यहाँ पर से ये बोनस का ये जो कैंसिल हो चुका है, आज के दिन का डिले हो चुका है, इसी की वजह से यहाँ पर यहाँ पर डाउनफॉल देखने को मिला है। जो यहाँ पर डाउनफॉल यहाँ आने वाले समय में यहाँ पर, यहाँ तक आप लोगों को forty rupees one hundred forty rupees तक देखने को मिल जाएगा। कंपनी डेट रिड्यूस कर रही है, पर इसकी बुक वैल्यू से बहुत ज़्यादा ऊपर चल रही है, लो इंटरेस्ट रेट है। उसके साथ साथ प्रमोटर होल्डिंग भी यहाँ पर से कंपनी ने लास्ट क्वार्टर में कम कर दी है two point four four percent. और उसके साथ साथ company has low return on equity, last three year का लो रिटर्न ऑन इक्विटी देखने को मिल जाता है। कंपनी के ऊपर हाई बोरोइंग देखने को मिल जाती है। अभी हम देख लेते हैं कि बोरोइंग कैसे देखने को मिल जाती है। पीयर्स में ये लास्ट नंबर पर आता है, ये चीज़ याद रखना अपने पीयर्स के अंदर। क्वार्टर एंड क्वार्टर परफॉर्मेंस आप लोगों को इस कंपनी का कैसा देखने को मिल जाता है। सारी की सारी अमाउंट्स करोड़ में है, तो आप लोगों को क्वार्टर एंड क्वार्टर देखेंगे तो यहाँ पर से 2018 जून क्वार्टर से लेकर हम क्या करेंगे 2018 दिसंबर, सारे दिसंबर क्वार्टर लेते हैं। चलो तो दिसंबर क्वार्टर यहाँ पर, यहाँ पर ये रहा दिसंबर क्वार्टर। तो दिसंबर क्वार्टर्स में आप लोगों को कंपनी का जो रिजल्ट है वो अच्छा देखने को मिल जाता है, जो यहाँ पर आप लोग क्वार्टर एंड क्वार्टर अच्छा खासा जंप किया है। और अभी की बात करें तो इसके अंदर डाउनफॉल देखने को मिलेगा ही, क्योंकि यहाँ पर जो लॉकडाउन और वो सही सिचुएशन की वजह से यहाँ पर से ये कंपनी ने इतना ज़्यादा प्रॉफिट करके नहीं दिखाया। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी के यहाँ पर से इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट अभी चौदह करोड़ रुपीस की ये इंटरेस्ट पे कर रहे हैं इसकी बोरोइंग के ऊपर। तो ये चीज़ याद रखना, क्वार्टर एंड क्वार्टर की बात चल रही है, ठीक है। कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो 2011 से लेकर 2020 तक का यहाँ पर डेटा है, जिसमें से कुछ कुछ साल का ही है, 11, 12, 17, 18, 19, 20 का ही यहाँ पर डेटा देखने को मिल जाता है। जो आप लोग देखोगे तो आप लोगों को पता चलेगा ग्यारह बारह में वन करोड़ रुपीज़ का देखने को मिल गया था। उसके बाद उन्नीस, बीस, अठारह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस में आप लोग देखोगे तो कंपनी का जो रिटर्न है तो अच्छा देखने को मिल जाता है। ऐसा नहीं कि नेगेटिव में रिटर्न चला गया है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, पर आप लोगों को थोड़ा बच के रहना चाहिए मेरे ख्याल से इस कंपनी से। और बोरोइंग की बात करें तो इस कंपनी के ऊपर फोर्टी फोर करोड़ रुपीज़ की बोरोइंग सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी क्वार्टर में आप लोग को देखने को मिल जाती है। और रिजर्व्स की बात करें नाइन्टी फाइव करोड़ रुपीज़ की कंपनी के ऊपर रिजर्व्स है, कंपनी के पास रिजर्व्स है, जो एक अच्छी बात है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर से शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो आप लोगों को कंटिन्यू 65 प्लस देखने को मिल रहा था पिछले कई क्वार्टर से, पर यहाँ पर जो मार्च क्वार्टर में इस कंपनी ने ऑलमोस्ट टू पॉइंट और एक ये खास बात है, ये जो सारा का सारा होल्डिंग है वो बेचा गया है, वो प्रमोटर्स ने यहाँ पर से पब्लिक को नहीं बेचा है, एफ I S को बेचा है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। बाकी तो यार आपकी मर्ज़ी है, आप लोगों को इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हो बोनस और वो सारी चीज़ें के लिए तो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है मेरे को, आप लोगों को पैसे है। पर यहाँ पर इस लेवल पर आप लोगों को बिल्कुल बिल्कुल भी इस कंपनी के अंदर एंटर नहीं करना चाहिए। अभी हम बात कर लेते हैं चार्ट पैटर्न के ऊपर। चार्ट पैटर्न से पहले यहाँ पर से एन एस ई की ऑफिशियल वेबसाइट में भी आप लोगों को दिखा देता हूँ इसका डेटा। तो आप लोग देखोगे तो यहाँ पर से चौबीस मई को इस कंपनी का फिफ्टी फाइव परसेंट का डिलीवरीज देखने को मिल रहा था। और यहाँ पर हम बात करें कंपनी की इन्फॉर्मेशन में, और ये फाइनेंशियल ईयर का रिजल्ट और वो सारी चीज़ें यहाँ पर से पोस्टपोन कर दी गई है। कितने डेट कर डेट पर, तो थर्टी वन मई टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। और यहाँ पर से हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट चीज़ के बारे में। तो यहाँ पर Karda Constructions के ऊपर चार्ट के ऊपर आज हुई है, कंपनी ने आज के दिन नेगेटिव में रिटर्न दिया है। बाकी पाँच दिन से आप लोग देखोगे तो कंपनी ने सत्तर सिक्सटीन परसेंट का रिटर्न चार दिनों में इस कंपनी ने दे दिया था, सिक्सटीन सेवनटीन परसेंट का रिटर्न। और वन मंथ की बात करें तो फिफ्टी एट परसेंट का रिटर्न, फिफ्टी नाइन परसेंट का, ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट ही मान लो यार, सिक्सटी परसेंट का रिटर्न देखने को मिल गया था। और कंपनी का जो रिटर्न का प्रोफाइल है वो बेहतरीन देखने को मिल जाता है लास्ट वन मंथ का। पर आप लोगों को ये गिरावट क्यों देखने को मिल रही है, इसकी सिंपल की वजह, इसकी सिंपल वजह है जो यहाँ पर से इसका जो आप लोग बोल सकते हो डिविडेंड बोनस और ये सारी चीज़ों को फाइनेंशियल ये रिजल्ट इसको पोस्टपोन कर दिया गया, जो बाज़ार को बिल्कुल भी चीज़ अच्छी नहीं लगती है वो करी गई है इस कंपनी के ऊपर। इसी की वजह से यहाँ पर आज के दिन थ्री परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है ऑलमोस्ट, ठीक है। तो बस ये अच्छी लेता है, वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मेरे ख्याल से इस कंपनी के अंदर आप लोगों को बोनस डिविडेंड शेयर के लिए आप लोगों को एंटर नहीं करना चाहिए, बाकी तो यार आपकी मर्जी है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, गुड बाय ऑफ गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।